जय हिंद दोस्तों, दूसरों के लिए लगाई गई आग में अक्सर खुद का जलना भी तय होता है। कुछ इसी तरह का स्थिति जो है बलूचिस्तान और पाकिस्तान के बीच में भी है। बलूचिस्तान जो कि पाकिस्तान का ही हिस्सा है, जिस पे कब्जा किया था पाकिस्तान ने और उसे अपना प्रांत बनाया था, वही बलूचिस्तानी जो है अब विद्रोह कर रहे हैं। वैसे विद्रोह की शुरुआत 1948 से हो चुकी थी और अब तक विद्रोह कर रहे हैं। बलूचिस्तानी की डिमांड है कि उनको अपना एक अलग देश चाहिए। वैसे तो पाकिस्तान से 1971 में बांग्लादेश भी अलग हुआ, अपने अलग देश बनाया। तो इसी तरह का विद्रोह, इसी तरह की चीज़ों के बारे में आज हम समझेंगे कि आखिर बलूचिस्तान जो है वो क्यों विद्रोह कर रहा है और क्या क्या कारण है, क्या उनकी डिमांड है और भारत के ऊपर जो है इसका क्या असर पड़ने वाला है। आज इस वीडियो के अंदर जो है हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। नमस्कार, मैं हूं चंदन सिंह और Nirnay ias के तरफ से आप सभी दर्शकों का मैं स्वागत अभिनंदन करता हूं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। हमारा पड़ोसी मुल्क भारत तो वैसे काफ़ी आगे बढ़ चुका है, दोनों देश आज़ाद हुए, इसके बाद पाकिस्तान की स्थिति जो है वही बनी हुई है जो कि पहले भी थी। पाकिस्तान की स्थिति में सुधार जो है नहीं हुआ, क्योंकि पाकिस्तान की सरकार ने कई तरह के जो है डेवलपमेंट के कार्य नहीं किए सही तरीके से। तो कई तरह की चीज़ों के बावजूद भी जो पाकिस्तान का कुछ इलाका अगर आप देखें, आधा इलाका डेवलप है और आधा इलाका काफ़ी ज़्यादा पिछड़ा है। पिछड़े इलाके में एक बलूचिस्तान का भी एरिया जो है वो पड़ता है और चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती कौन नहीं जानता। चाइना और पाकिस्तान एक दूसरे को कहते हैं कि वो एक दूसरे को नहीं छोड़ेंगे, साथ निभाएंगे। तो इसी तरह का जो समस्या है, जो इनकी जो साथ है, इसी साथ के वजह से इन्होंने एक प्रोजेक्ट भी लाया है, CPEC project, China Pakistan economic corridor. इसके बारे में पूरी दुनिया में खबर है और ये इस प्रोजेक्ट पे दोनों काम कर रहे हैं और बलूचिस्तान से होकर ये प्रोजेक्ट जो है जाता है। और बलूचिस्तान में जब विद्रोह हो रहे हैं तो इस विद्रोह के अंदर जो है चीज़ें कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेंगी। कहीं भूख है, कहीं प्यास है, कहीं पे भूखमरी के साथ लोग मर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। इस इतना ज़्यादा प्रॉब्लम के बावजूद भी जो है, और आप देखें दुनिया में कई जगह जो है अभी विद्रोह हो रहे हैं, कई जगह पे इजराइल का जो वॉर हो रहा है, इसके साथ कई अन्य देश में भी जो है दुनिया भर में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स अभी भी चल रही हैं। इसी बीच में बलूचिस्तान का भी मामला जो है वो सामने आया है। अभी हालिया में आपको बांग्लादेश का प्रॉब्लम दिखा, म्यांमार का प्रॉब्लम दिखा, तो इसी के साथ ये प्रॉब्लम भी खड़ा हो गया इनके सामने, हमारे पड़ोसी मुल्क के सामने। अब इनके पास बहुत सारे कारण हैं कि ये कारण क्यों, ये ऐसा क्यों हो रहा है। एक तो ये आतंकवाद को बढ़ावा देते हैं, ऐसा लोग मान रहे हैं। इसके साथ कई ऐसे लोग हैं क्योंकि कहीं ना कहीं गरीबी का जो और जो संबंध है और जो साक्षरता दर कम होने की वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं तो अपने आप आते और बढ़ते रहते हैं। अब अगर आप देखें कि अगर हम मैप आज के समझने का प्रयास करें कि आज हम लोग क्या क्या देखने वाले हैं, तो सबसे पहला चीज़ कि बलूचिस्तान के बारे में हम लोग समझ लेंगे आज, बलूचिस्तान का विद्रोह को भी हम समझेंगे और CPEC समझेंगे, बलूचिस्तान का भारत का रुख क्या है, भारत ने बलूचिस्तान को लेकर क्या बोला, और इसके साथ हम देखेंगे कि भारत की चिंताएं क्या क्या हैं, भारत क्यों चिंतित है इसको लेकर। तो सारे चीज़ों को जो है हम स्टार्ट करेंगे। मैप से शुरुआत करते हैं। देखिए ये पूरा एरिया पाकिस्तान का है और ये जो एरिया लाल वाला है ये है बलूचिस्तान, ये बलूचिस्तान है और ये है हरा वाला, ये भी पाकिस्तान है। क्योंकि अगर आप देखें डेवलपमेंट के फेज में तो ये एरिया ज़्यादा डेवलप है और ये एरिया बहुत ही कम डेवलप है। पाकिस्तान की जो सीमा है वो भारत के साथ, चाइना के साथ, अफगानिस्तान और ईरान के साथ जो है वो मिलती है। अगर बलूचिस्तान की एरिया की मैं बात करूं तो बलूचिस्तान का जो एरिया है वो अफगानिस्तान और ईरान के साथ जो है वो बॉर्डर बनाता है दोस्तों। तो ये जो एरिया है और इनका जो CPEC project जो चल रहा है वो इसी एरिया से होकर जो है वो गुजरता है। यानी कि ये जो एरिया है कहीं ना कहीं बलूचिस्तान जो है वो रिसोर्स के मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर आप देखें समाचार में होने के पीछे कारण ये है कि यहाँ के लोग प्रदर्शन कर रहे हैं और प्रदर्शन करने के पीछे कारण क्या है कि जैसे जो ग्वादर एयरपोर्ट, जो इनका जो पोर्ट है, ग्वादर पोर्ट में बलूचिस्तान में मेगा प्रोजेक्ट योजना के खिलाफ लोग जो है जो प्रदर्शन कर रहे हैं, जो चाइना और पाकिस्तान की जो है आर्थिक जो है वो हिस्सा है, जो प्रोजेक्ट का हिस्सा है। अब प्रदर्शनकारी जो है बांग्लादेश में स्थानीय जो वहाँ के जो स्थानीय जो आपके जो बंदरगाह के पास के जो स्थानीय लोग हैं, जो बलूचिस्तान के स्थानीय लोग हैं, वो प्रदर्शन कर रहे हैं। और इसके साथ इसमें पाकिस्तान ने दावा भी किया है कि जो बलूचिस्तान है इसको भारत समर्थन कर रहा है, यानी कि इनका ऐसा आरोप है कि भारत जो है इन प्रदर्शनकारियों का समर्थन कर रहा है। ये प्रदर्शनकारी जो बलूचिस्तान के हैं वो कह रहे हैं कि उनको जो है एक अलग जो है राज्य देश चाहिए, वो अपने आप को पाकिस्तान का हिस्सा नहीं मानते हैं। अब इसके पीछे क्या कारण है इसको समझेंगे। थोड़ा सा हम लोग बलूचिस्तान को देख लेते हैं, बलूचिस्तान के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। ये मैप लाल वाला बलूचिस्तान है, ये काफी बड़ा एरिया है लेकिन जनसंख्या के मामले में बिल्कुल कम है। अगर आप देखें तो ये अफगानिस्तान, ईरान, ये दोनों से बॉर्डर बना रहा है और नीचे में अरब सागर है दोस्तों। अब अगर आप देखें कि बलूचिस्तान पाकिस्तान के अंदर टोटल 4 प्रांत है, उसी 4 प्रांत में से एक प्रांत जो है वो बलूचिस्तान है।
अब अगर आप देखें तो ये जो जमीनी आकार, जैसे मैंने आपको बताया कि जमीन के मामले में तो बलूचिस्तान बड़ा है, लेकिन जो जनसंख्या के मामले में अगर देखा जाए तो वो जो है काफी ज्यादा कम है, क्योंकि ज्यादातर इधर जो है बलूच लोग रहते हैं जो कि अफगानिस्तान वगैरह के जो है वहां से यहाँ पे आकर बसे हुए हैं। अब अगर देखें जातीय बलोच हो गया। अब इसके साथ अगर आप देखें ईरान और अफगानिस्तान, जो कि अफगानिस्तान और ईरान जो दोनों अगल बगल है, वहां से भी लोग जो है यहाँ पे आकर पहले से बसे हुए हैं। इनको बलोच लोग बोलते हैं, बलोच के नाम से इनको जानते हैं। क्योंकि ये समर्थन नहीं करते हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट का, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तों। अब अगर आप देखें बलूचिस्तान की सबसे बड़ी खासियत, क्यों नहीं पाकिस्तान उसको छोड़ना चाहता है, कारण क्या है? क्योंकि पाकिस्तान तो एक वैसे ही गरीब देश है और दिन पर दिन जो जीडीपी इसकी खत्म होते जा रही है और दूसरे देश के लोन के कर्जे के ऊपर ये देश चल रहा है। तो अगर आप देखें ये गैस और तेल ये दोनों जो है ना बलूचिस्तान के अंदर जो है वो भरे पड़े हुए हैं, यानी कि कहीं गैस का खदान है, गैस का जो है वो आपका चीज़ें हैं, तेल मिल रहा है, तो इन सभी एरिया से जो है मिनरल्स बहुत ज़्यादा है, जिससे कि पाकिस्तान इसको छोड़ना नहीं चाहता है। और साथ में पाकिस्तान का ये जो महत्वपूर्ण एरिया इसलिए हो जाता है क्योंकि ये यहाँ पे जो है ये अच्छा खासा जो है पोर्ट का डेवलपमेंट कर सकते हैं, बंदरगाह वगैरह जो है ये बना सकते हैं। तो बहुत सारे कारण की वजह से जो है पाकिस्तान इसको छोड़ना नहीं चाहते हैं। अब अगर प्रांतों की बात करूं मैं, तो प्रांत की बात करूं तो 1971 में जो है पाकिस्तान से अलग हुआ बांग्लादेश। इसके बाद सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान ये सब अलग होने की मांग कर रहे हैं। और इसके साथ नए देश के लिए पाकिस्तान में आंदोलन भी शुरू हो गया है और कई अलग अलग देशों से जो है समर्थन इसको दिया जा रहा है। अब हम अगर देखें, जैसे मैंने बताया कि अब हमको ये समझना चाहिए कि ये पाकिस्तान के जो बलूचिस्तान है वो बलूचिस्तान के असल मायने में प्रॉब्लम्स क्या है। तो विद्रोह को हम समझते हैं कि आखिर ये लोग जो है विद्रोह कर क्यों रहे हैं। तो विद्रोह में अगर आप देखें तो विद्रोह का कारण क्या क्या है। जब आज़ादी मिली थी तो आज़ादी के समय बलूचिस्तान को भी ब्रिटिश ने जो है वो बलूचिस्तान को भी राज्य के लिए वही पेशकश दी थी जो बाकियों को पेशकश दिया गया था। तो पेशकश में ये थी, या तो आप भारत में शामिल हो जाइए या तो पाकिस्तान में शामिल हो जाइए या स्वतंत्र रहिए। यानी कि जब अंग्रेजों ने आज़ादी दिया तो अंग्रेजों ने आज़ादी देने के बाद में जो बातें रखी गई कि आप किस में शामिल होना चाहते हैं, लोगों को बताया गया कि आप पाकिस्तान में रहना चाहते हैं पाकिस्तान में जाइए, भारत में रहना चाहते हैं तो भारत में जाइए। इस तरह का पेशकश जो है बलूचिस्तान को भी दिया गया। बलूचिस्तान को भी कहा गया कि या तो आप पाकिस्तान से मिल सकते हैं या तो भारत से मिल सकते हैं या फिर आप स्वतंत्र रह सकते हैं। तो वहां के लोगों ने स्वतंत्र रहना जो है अपने आप को सही समझा और स्वतंत्र थे वो लोग। यानी कि बलूचिस्तान का जो राजा था वो स्वतंत्रता को चयन किया और लगभग एक साल तक जो है ये लोग स्वतंत्र रहे, इंडिपेंडेंट रहे। लेकिन पाकिस्तान के बगल में होने की वजह से अगर आप देखिए मैप को, पाकिस्तान के जो कि उस समय का जो एरिया ये था, इस एरिया के बगल में था, तो इसको ये डेवलपमेंट में बहुत पीछे था, पैसे इनके पास बहुत कम थे। इसके वजह से जो है 1948 में पाकिस्तान सरकार ने सेना और कूटनीति की वजह से कब्जा कर लिया उसके ऊपर, यानी कि सेना वगैरह के मदद से जो है उन्होंने इसके ऊपर कब्जा कर लिया और अपने आप को जो है वो हिस्सा बनाने लगे, बलूचिस्तान को अपना हिस्सा बोलने लगे। तब से बलूचिस्तान जो है ये इनके कब्जे में है, इनके हिस्से में है। अगर आप देखें तो यहाँ पे कारण क्या रहा कि एक तो पहले विकास की कमी रही, क्षेत्र में डेवलपमेंट ही नहीं हो पाया, और साथ में आतंकवादी समूह द्वारा जो है वो मानवाधिकार का भी उल्लंघन जो है एक कारण बना। बहुत सारे आतंकवादी ग्रुप जो है इन एरिया में जो है वो रहते थे और यहाँ पे विद्रोह जो है बलूचिस्तान के लिए 1948 में सक्रिय हो गया था उसी समय से, क्योंकि कोई भी पर्सन या कोई भी जो वहाँ के लोग हैं अगर वो अपने आप को इंडिपेंडेंट मान रहे हैं और अगर आप उसके ऊपर उसका पड़ोसी देश या वैसा कोई देश जिसके आश्रय में उस पर कब्जा कर लेते हैं, तो ऐसे केस में जो है वहां के लोग जो है वो विद्रोही बनना लाजमी है, वो बनेंगे ही बनेंगे। तो इस तरह की चीजें जो है उस समय 1948 में हुई और विद्रोह जो है वहां के लोग, विद्रोही लोग जो है वो सभी लोग जो है करने लगे। अब पाकिस्तान ने दावा किया है कि भारत जो है इन विरोधियों का जो है बलूचिस्तान को, याद होगा स्वतंत्रता दिवस के मौके पर जो है हमारे प्रधानमंत्री ने बलूचिस्तान को लेकर जो है कुछ शब्द बोले थे, उसी की वजह से पाकिस्तान ये आरोप लगाता है कि भारत जो है वो खुफिया तरीके से हथियार वगैरह जो है बलूचिस्तान में दे रहा है और समर्थन कर रहा है। तो इस तरह के आरोप जो है वो लगते रहते हैं और भारत के ऊपर इस तरह के आरोप ये लगा रहे हैं। कारण कश्मीर भी है और कारण जो है इनका बलूचिस्तान है। तो अब इसके आगे आप देखेंगे अब क्या होता है कि बलूचिस्तान का भारत पर रुख क्या क्या है। तो बहुत लंबे समय से आपको पता होगा भारत की हमेशा से रणनीति रही है, भारत हमेशा से जो है वो किसी भी देश के आंतरिक मामले में कोई भी हिस्सा वगैरह नहीं बनता है, किसी आंतरिक मामले में, किसी की राजनीतिक मामले में हस्तक्षेप नहीं करता है भारत। तो अब देखें पाकिस्तान द्वारा वर्षों से बार बार कश्मीरी मुद्दा उठाए जा रहे हैं और भारत ने बलूचिस्तान पर मौन साधा हुआ है। हमेशा से आपने देखा है कि पाकिस्तान के जो नेता हैं वो बार बार बात करते हैं कि कश्मीर हमारा है, LOC के पार्ट का हमारा है, बहुत सारे एरिया को अपना अपना बताते रहते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो लगातार चल रही हैं और इसी लगातार के बीच में भारत तो हमेशा से चुप रहा है, लेकिन 2016 में हमारे प्रधानमंत्री ने जो है वो क्या किया, बलूचिस्तान पर टिप्पणी किया था। तब पाकिस्तान में स्वतंत्रता दिवस का समारोह हुआ था जो कश्मीर की स्वतंत्रता को समर्पित था। इसी के वजह से हमारे प्रधानमंत्री ने 2016 में जो है बलूचिस्तान को जो है थोड़ी बहुत उसके बारे में टिप्पणी किया था। कहीं ऐसा समर्थन वाली बातें नहीं आई थी, लेकिन टिप्पणी किया था उन्होंने। इसी को देखकर भारत की प्रतिक्रिया तेज थी। इसमें भारत के प्रधानमंत्री 2016 में अपने स्वतंत्रता दिवस के भाषण में बलोच लोगों पर हो रहे अत्याचारों का जिक्र किया।
क्योंकि जो बलोच लोग, जो बलूचिस्तानी जो वहाँ पर रह रहे हैं, उनके ऊपर ऐसा आरोप है कि पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है उनका डेवलपमेंट नहीं कर रही है, वहाँ से इतनी बड़ी प्रोजेक्ट निकल रही है CPEC की चाइना के द्वारा, लेकिन वहाँ के लोगों को बेनिफिट नहीं मिल रहा है, वहाँ के लोगों को जो है शिक्षा नहीं दी जा रही है, वहाँ के लोगों के ऊपर पैसे खर्च नहीं किए जा रहे हैं ताकि उनका विकास हो सके, हर तरीके से उनका जो है शोषण किया जा रहा है। ऐसा दुनिया भर में जो है ये चीज़ें देखने को मिली है और गोलीबारी जो है वो आम बात है। इसी की वजह से आतंकवाद भी वहां पे ज़्यादा जो है उस एरिया में बढ़ चुका है। तो ये सारे आरोपों के बीच में भारत ने भी जो है इस पे अपनी प्रतिक्रिया दर्ज की थी कि ये जो है अत्याचार नहीं होने चाहिए, मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है बलूचिस्तान वाले एरिया में। तो अब अगर देखें आप तो जो एरिया में जो विकास हुआ, जो डेवलपमेंट हुआ, अब हमको ये समझना चाहिए कि CPC क्या हुआ, CPEC क्या है। CPEC जिसके बारे में, जो कि बलूचिस्तान का भी एक पार्ट है और बलूचिस्तान से होकर जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। इसका फुल फॉर्म है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। अब इसको हम समझते हैं कि चाइना के साथ मिलकर जो है ये जो प्रोजेक्ट पाकिस्तान में चल रहा है ये डेवलपमेंट का, क्या ये असल मायने में डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट है या कुछ और इसकी नीति है। अब अगर आप देखें मैप से समझते हैं, चाइना से होते हुए, चाइना से ये होते हुए आप देखेंगे ये ब्लू वाली जो लाइन है, ये ब्लू वाली लाइन जो है वो प्रॉपर जो है ये आपका रोड का जो है जो CPEC project जो है यही ब्लू वाला लाइन है। अब आप देखेंगे ये जो एरिया है ये बलूचिस्तान का एरिया है और बलूचिस्तान के एरिया से भी जो है ये प्रोजेक्ट जो है होकर गुजरता है। क्योंकि ये विद्रोह तो चल रहा है और इसी विद्रोह के साथ साथ जो है बाकी के जो लोग हैं वो इसका भी विरोध कर रहे हैं कि ये भी जो है नहीं होना चाहिए, इसको बार बार जो है ये लोग तोड़ दे रहे हैं, बार बार जो है इसको नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो चाइना भी परेशान हो गया है इन मामलों को, इन चीज़ों को देखकर। ऐसा माना जा रहा है कि ये प्रोजेक्ट हो सकता है बंद हो जाए क्योंकि कई तरह के लोग जो है यहाँ पे विद्रोह कर रहे हैं। लेकिन खैर इसको समझते हैं हम लोग कि आखिर इस प्रोजेक्ट में क्या इंपॉर्टेंट है और आखिर क्या क्या चीज़ें जो इसके बारे में हमें जानना चाहिए। CPEC जो है अगर आप देखिए तो चाइना और पाकिस्तान के बीच में ये द्विपक्षीय परियोजना है, बाईलेटरल जो है ये प्रोजेक्ट है चाइना और पाकिस्तान के बीच में। अब इसका उद्देश्य है कि चीन का जो पश्चिमी भाग है शिनजियांग प्रांत, वहां से ग्वादर बंदरगाह बलूचिस्तान पाकिस्तान तक खुजेरा दर्रा के माध्यम से जोड़ता है। ग्वादर एयरपोर्ट जो पोर्ट है, ग्वादर पोर्ट, वहां तक जो है ये जाता है चीन के पश्चिमी भाग से लेकर, यानी कि ये एक ट्रेड मार्ग जो है बना रहे हैं।
और इसका उद्देश्य पाकिस्तान में राजमार्गों, रेल मार्गों, पाइप मार्गों यानी पाइपलाइन मार्गों, नेटवर्क मार्ग, ऊर्जा, औद्योगिक सारी बुनियादी का जो है विकास करना है। पाकिस्तान गवर्नमेंट का कहना है कि इससे जो है हमारे देश का विकास होगा, रोड बनेगी और सारी चीज़ों का जो है वो डेवलपमेंट होगा। जहां से ये रोड निकल के जाएगा आसपास की सारी एरिया जो है वो डेवलप कर जाएंगी, ऐसा पाकिस्तान गवर्नमेंट का मानना है। इस प्रोजेक्ट का जो है मकसद है। ग्वादर बंदरगाह जो है, यहाँ से ये ग्वादर बंदरगाह पाकिस्तान के अंदर जो आगे का बंदरगाह है, ग्वादर बंदरगाह से मध्य पूर्व और अफ्रीका तक चीन की पहुंच का मार्ग प्रदर्शन करेगा। अफ्रीका तक ये पहुंच जाएंगे ऐसे करके सारा जो है पूरा अगर एरिया आप देखें तो यहाँ से कर कर जो है ईरान, ये सारा जो एरिया कवर करेंगे और यहाँ जो अफ्रीका इधर पड़ता है ये पूरा अफ्रीका तक भी ये जो है ट्रेड कर पाएंगे। ऐसा जो है इन्होंने अपना जो है इस पर बनाया हुआ है। साथ में जो CPEC belt है और रोड पहल का हिस्सा है और जो BRI है 2013 में शुरू हुई थी। दक्षिण पूर्व एशिया, मध्य एशिया, खाड़ी क्षेत्र, अफ्रीका, यूरोप, इन जितने भी हैं इसको नेटवर्क से जोड़ने का प्रयास करेगी। यानी कि जो चाइना से डायरेक्ट ट्रेड जो है वो बाकी के इधर वेस्ट कंट्रियों की तरफ जो है वो इजीली हो जाएगा। इस तरीके से जो है इसको ऐसा डिजाइन किया गया है ताकि लोग जो है इससे जो व्यापार बढ़े और चाइना की भी तरक्की हो, पाकिस्तान की भी तरक्की हो और बाकी देशों की भी जो है इस प्रोजेक्ट से तरक्की हो। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि चाइना जो है वो भारत को घेरने का प्रयास कर रहा है चारों तरफ से, क्योंकि चाइना ने पाकिस्तान के अंदर ये प्रोजेक्ट चलाए हैं, श्रीलंका के अंदर भी अपना जो है पोर्ट बनाया है और बांग्लादेश के अंदर भी पोर्ट बनाया है। तो चाइना हर तरफ से भारत को ऐसा घेरने का प्रयास कर रहा है, ऐसा देखा जा रहा है और भारत भी इसको लेकर जो है काफ़ी कंसर्न है। तो भारत की चिंताएं क्या क्या है? एक तो संप्रभुता की चिंता है, सॉवरेनिटी की चिंता जो है सबसे ज़्यादा है, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर देखें आप कि चीन द्वारा जो विकसित किए जा रहे हैं जो प्रोजेक्ट हैं जो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अधिकृत POK से होकर गुजरती है, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है एरिया है, उस एरिया से भी होकर गुजरती है और जो कि विवादित क्षेत्र है। अगर आप देखें, अगर ये प्रोजेक्ट बनता है तो इसको तो भारत जो है POK का क्षेत्र मानता है, इसको POK का क्षेत्र मानता है और यहाँ से भी होकर ये प्रोजेक्ट गुजर रहा है, तो ये तो विवादित जमीन है और विवादित जमीन से, विवादित इलाके से जो है इस प्रोजेक्ट को लेके जाया जा रहा है, इसको हमेशा से भारत अपना एरिया माना है। तो ये जो प्रोजेक्ट है वो कहीं ना कहीं जो है इसका उल्लंघन कर रहा है और साथ में भारत इसे अपने क्षेत्र का हिस्सा मानता है। साथ में ग्वादर बंदरगाह का दोहरा उद्देश्य है। अब कैसे दोहरा उद्देश्य है अगर आप समझे, ग्वादर बंदरगाह क्यों डेवलप किया था भारत? ग्वादर को लेकर चिंतित है क्योंकि चीन को अरब सागर और हिंद महासागर में सामरिक पहुंच प्रदान करता है। डायरेक्ट जो है चाइना घूम कर आता था पहले, अब ये घूमकर नहीं आएगा, डायरेक्ट जो है पाकिस्तान के रास्ते हिंद महासागर में और अरब सागर में दोनों जगह जो है वो पहुंच जाएगा और इस पे कब्जा बना लेगा। साथ में यह केवल व्यापारिक अड्डे का रूप नहीं है, बल्कि चीनी नौसेना के उपयोग के लिए एक दोहरे उद्देश्य वाला बंदरगाह के रूप में विकसित किया जा रहा है। चाइना की जो पाकिस्तान और चाइना ने अपने सारे जो है एरिया, नौसेना के जो लोग हैं, अपने सिपाही है, अपने जो उसके जो शिप हैं, वो पनडुब्बियां हैं, वो सबको जो है वो अपने जो इस एरिया में उतारेगा, यानी कि भारत को घेरने की प्रयास हो रही है। ऐसा जो है चीज़ों को देखा जा रहा है और भारत को यानी मोती की माला सिद्धांत का जो है इसको हिस्सा भी कहा जा रहा है। अब इसको मैं आपको बताता हूँ कैसे मोती की माला है। मोती की माला यानी जैसा आपका मोती का जो माला होता है गला में पहनते हैं, उसी तरीके से जो है चाइना जो है वो घेर रहा है। अगर आप देखें तो हिंद महासागर है, उसके दक्षिण में आधुनिक बड़े बड़े जैसे कौन से, जैसे ग्वादर है, ग्वादर जो पोर्ट है पाकिस्तान का, और चटगांव जो है वो बांग्लादेश का पोर्ट है, और इसके बाद क्यूकफ्रू म्यांमार का जो है पोर्ट है, म्यांमार से भी घेरा हुआ है, और हम्बनटोटा जो है वो श्रीलंका का है। यानी कि हम्बनटोटा, यानी कि आप देखें भारत के जितने भी पड़ोसी मुल्क है चारों तरफ से हर जगह पे जो है चाइना ने अपना अपना जो है एक बंदरगाह बना दिया है, पूरा एक प्रोजेक्ट लगा दिया है ताकि भारत को चारों तरफ से घेरा जा सके। पाकिस्तान में भी घेर लिया, बांग्लादेश में भी घेर लिया, म्यांमार में भी घेर लिया और यहाँ श्रीलंका से भी घेर लिया है। तो ये जो मोती का माला है वो भारत के लिए रणनीतिक खतरा है और इसका उद्देश्य जो है भारत को घेरना, हिंद महासागर के ऊपर कब्जा करना जो है ऐसा माना जा रहा है। अगर आप देखिए अब ये मोती का माला जो प्रोजेक्ट है, जो सिद्धांत है, अब आप देखिए चाइना यहाँ है और चाइना ने क्या किया है, ये पाकिस्तान है, यहाँ भी एक पोर्ट बना दिया, ये श्रीलंका में भी देखिए एक पोर्ट बना दिया, और यहाँ एक बांग्लादेश में बना दिया, एक म्यांमार में बना दिया, और ऐसे करके वो लंबे दूरी से तय करके चाइना में जाते थे। अब क्या है, डायरेक्ट ऐसे रोड से यहाँ पहुंचेंगे, इधर से इधर व्यापार कर लेंगे, यहाँ से फिर सीधा ऐसे घूमकर भारत को घेर भी लिया, पूरा का पूरा देखिए भारत को घेर लिया, और इसके साथ जो है इधर भी अपना कब्जा कर लेंगे, इधर भी अपना कब्जा कर लेंगे। और चूंकि हमारा जो है 8 स्टेट जो है, 8 सिस्टर वाली स्टेट जो है वो इन एरिया में बिलोंग करती हैं, तो ऐसा माना जा रहा है कि भारत से जो है इस एरिया को काटने का प्रयास करना चाहती है, कब्जा करने का प्रयास करना चाहती है, क्योंकि हमेशा से जो है अरुणाचल प्रदेश की एरिया भी जो है विवादित जो है ऐसा मानती है चाइना कि वो भी हमारा एरिया है। तो कहीं ना कहीं जो चीज़ें है भारत को ये घेरने का प्रयास जो है इस जो है मोती माला के सिद्धांत से करने का कोशिश कर रही है। अब अगर आप देखें तो भारत ने अपना स्टैंड तो रखा हुआ है, भारत हमेशा से पावरफुल देश है और आगे भी रहेगा, चाहे कोई भी देश जो है इसके ऊपर जो है इस तरह का घेरे, लेकिन भारत ने भी अपनी रणनीति जो है वो तेज कर ली है और भारत ने भी जो है अपनी जो है मामले जो अपने जो चीज़ें हैं उसको जो है सामने रखा हुआ है। तो इस चीज़ के ऊपर नज़र बनाई हुई है गवर्नमेंट और आगे भी जो है इसमें पावरफुल जो हमारे जो नेता हैं, पावरफुल जो हमारी रणनीति है, इसके साथ भारत की जो है अलग अलग कंट्रियों के साथ जो है अच्छे रिलेशन है। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा और अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।